गुड मॉर्निंग हिमाचल आप देख रहे हैं दिवे हिमाचल टीवी और मैं हूँ आपके साथ पल्लवी शर्मा आपी तक की बड़ी खबरों पर नज़र डालेंगे इस न्यूज बुलेटिन में दर्धनाक हादसा आनियंत रिथोकर गंभर पुल से नीचे जागिरा केंटर चालक की मौत सुन्दनगर में तेज रफतार कार बीच सड़क पल्टी अन्यकार को भिलिया चपेट में दो सवार घायल बुच गए घर के दोनों चीराग नहाने गए दो सगे भाईयों की डूबने से मौत टीम में सिलेक्शन को 115 किलाडियों ने बहाया पसीना सुबातु के साथ लगते गंभर पुल पर शनिवार देबरात एक बार फिर से दर्दनाख हालसा पेश आया है जानकारी के अनुसार शनिवार देबरात तेल से भरा केंटर सुबातु से कुनिहार की तरफ जा रहा था कि गंभर पुल पर अनियंत्री थोकर पुल से नीचे जागिरा जिससे केंटर चालक की मौके पर ही मौत हो गई हादसा इतना भयानक था कि तेल से भरा केंटर पूरी तरहे से चकना चूर हो गया मृतक राकेश पानीपत का रहने वाला था बता दे पिछले महीने भी इस्थान पर इसी तरहे की एक दुरगटना सामने आई थी जिसमें युवा भाई बेहन की मौके पर ही मौत हो गई थी सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और शव को MMU भेज दिया गया वहीं पुलिस मामले की चानबीन कर रही है सुन्दरनगर उपमंडल के NH21 चंडिगर मनाली पर हादसे हैं कि थमने का नाम नहीं दे रहे हैं ताजा मामले में NH21 पर सुन्दरनगर के रोपड़ी में सलापड जा रही एक निजी कार रोपड़ी नामक स्थान पर अनियंत्रित होकर पलट गई कार ने सडक के नारे खड़ी अनियकार को भी अपनी चपेट में ले लिया जिससे कार बुरी तरहे एक शतिग्रस्त हुई है कार के पलटने से दो सवारों को चोटे आई हैं जिन्हें प्रात्मी कुपचार के बाद घर भेजिया गया है हालसे में दोनों कारे बुरी तरहेक शदी गरस्त हुई हैं सलापड पुलिस ने मामला दर्ज कर आगामी छानबीन शुरू कर दी है गर्शंकर तहसील के माहिलपूर प्रखंड के ग्राम डाडा खुर्द में प्रवासी श्रमिकों के घर के दो चिराग भुच गए उत्रप्रदेश के हलदी निवासी मितका के पिता इसफाग पुत्र सियाम देब ने वताया भे अपने बच्चों के साथ घर के काम के लिए लकडियां लेकर गाउं से निकला था कि तभी उनके बच्चे नदी में नहाने चल गए और दूब गए डूबते बच्चे भी चिलाए लेकिन जब तक लोग बचाओ के लिए पहुँचे तब तक वो डूब चुके थे माहिलपूर्थाना अध्यक्ष बलविंदरपाल ने मौके पर जाकर घंटों की मशक्कत थे बाद दोनों के शवों को बाहर निकाला पुलिस ने शवों को कबजे में लेकर आगे की कारवाई शुरू कर दी है नहीं नहीं दोनों मुर्दा है हम उड़ा दोनों पूरे हैं आज अब लंदरपाल इस पेटर एसस्ट उठाणा माल को आज में तला में लिए कि तड़ा कला तड़ा को दुबी के दो बच्चे जो में दूरां दिया ओहो जंगल दिवाचे लपना कठीं करते थी जिना चान आजे हैं उदे प्रादा नों गुविंदा शानला बापत नों चंदरपाल जुकी दे रेंड बढ़े हैं तीक हैं दो बच्चे एक डूबर लगा दूआ नों पर दा फड़दा फड़दा दोने टोई डेप है तरा मेलदा ही प्रेंड पास ही ने कठे होगे अधी माध्य अधी मद्र किती दोने डेट बड़दा नों पाणी जो कट्टया और बहुत प्यान खासा होगा है पर इना दा डेट बड़दा नों शेला हास्ता लिया जेओंगा इना दी पोस्ट माड़म कारवे कीती जेओंगी एक्षा तरत ते जो इना नों स्रकार बड़़वा होजा जिसने 55 महिलावा 60 के करीब पुरुष खिलाडियों ने टीम में च्रेनित होने के लिए पसीना बहाया प्रतिवावान कोच ने खिलाडियों के हुनल को पर खा हौकी संग के सचीव रोमेश पठानिया ने बताया कि पुरुष वा महिला खिलाडियों में से 25-25 का च्रेन लड़कीया ट्राय देने आए हैं वो प स्चाहट के करीब है और साट के करीब लड़के ट्राय दीने आए हुए तो इन मैसे हमारे halo तो कि औलभी कमतर स्टाई सबस्किर्ण सब्सक्राइब धरा इंडिय। and abroad under the aegrees of Delhi world foundation is located in solon district in kandaghet in himachal pradesh on child road is easily reachable from the major cities the school nestles between two hills with its pristine beauty with a sparkling stream flowing on one side adorned with rich vegetation green fields and lush green trees the school is a senior secondary स्ट्रीज शलाइ 해। थार झायोंस प्रेज़ साफ रही जाप थालाख के वानवे का है थार डिवस के लिए बुलाख ऑर्धरी की द पूमानिज थां-पूटर का चार्ट ली बुले को मिलाख हлен पाल फू टेपयों और यह अलाख यू त्रजोंकरू सiva मुढर है तोहad, चलन क्राटीज वैस्तिविति एडिटी सिर्ज यूू रूंट रूलियो रूलिक इडू रोलिक ग्रोफ अंड वी राख्यों और रूलिज़ इनलेज इसाओ मज रूलिछ। विज फिल्यूपकी नौरिपन टिकॉप इंट इन रूलिज एपस तरूलिज बूलिज बूलिज बूल फेस्टेशन वेल चलाओ जुजाओ पारी तुले लगलत चारू टुजू गोज मुज़न विसुले रुप अटविटी रुजू वे विटाइठब टूरु इजू टूर रोलो इंका स्थे विल बारी गाइटजिज थाइडाड इंग्यार मेस्मुशिते इनीज अर्फूरा इन प्रूज करीज ंखिति अर्छ श्टूट ए्टो टूटू इन वेडी ए रडू ऑू टूल। झालिज वूट टींज पी आंप कि अखित एंग्धितिति अफ़ या पूर्श अबु तो द विर अव 55-964-0097